My dear friends, this is Akanchha Singh. Welcome you on YouTube channel WaytoJRF. आज हम करने वाले हैं colour scheme. ये लेक्चर नंबर ट्वेंटी टू है। इसके पहले भी जो वीडियोस आ चुकी है उनका पूरा एक प्लेलिस्ट है, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, ऊपर आई बटन पे भी दिया है, तो आप इसके पहले की सारी वीडियोस आप एक साथ प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। और इसके पहले जो elements of art and principles of design, ये ये colour scheme, ये तीनों टॉपिक एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं। एंड मेन बात ये है कि ये जो ये तीनों टॉपिक हैं, ये टेक्सटाइल एंड क्लॉथिंग, साथ में फैमिली रिसर्च मैनेजमेंट में जो interior decoration and normal decoration का जो टॉपिक है उसमें भी ये दोनों टॉप, ये जो तीनों टॉपिक हैं वो कॉमन है। एक तो टेक्सटाइल्स में, दूसरा family research management, family resource management में ये टॉपिक कॉमन है, इसलिए इन पे जो क्वेश्चन है वो टेक्सटाइल में मीन्स क्लॉथिंग के बेस पे भी आ सकते हैं, और जो फैमिली फैमिली रिसोर्स मैनेजमेंट है उसमें होम मैनेजमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं। इसलिए ये टॉपिक इनको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, इनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। सो, हम स्टार्ट करते हैं। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। एंड डिस्क्रिप एंड डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया है, आप वहाँ से टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको सारे पीडीएफ साथ में कुछ क्वेश्चंस भी मिलेंगे वहाँ पे। बात करते हैं, जब हम बात करते हैं colour scheme की, तो सबसे पहले पढ़ना ज़रूरी हो जाता है कि dimensions_of_colour क्या हैं। मीन्स ये कुछ डायमेंशंस हैं, मेनली जो डायमेंशन होते हैं कलर के वो थ्री डायमेंशन है, hue, value एंड intensity. जब हम colour scheme पढ़ते हैं तो इनके डायमेंशंस के बारे में हमको पता होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये डायमेंशन जो हैं ये colour scheme में यूज़ होते हैं। तो ये वर्ड्स जो हैं, hue हो गया, value हो गया, intensity हो गया, ये इनकी वर्ड्स की एक अपनी ही स्पेसिफिक डेफिनेशन है। तो इन वर्ड्स के बारे में क्लियर करना, इनको जानना बहुत ज़रूरी है। तो हम स्टार्ट करेंगे hue से। Hue is the descriptive name of colour such as red, orange and violet. Normally हम कलर बोलते हैं जैसे रेड हो गया, ऑरेंज हो गया, वॉयलेट हो गया, जब उसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देना उसके बारे में तब उसको बोलते हैं hue. डिस्क्रिप्टिव मीन्स डिस्क्रिप्शन में जब कलर की बात हम करते हैं डिस्क्रिप्शन फॉर्म में, या फिर उसको थोड़ा सा और एलेबोरेट करके या उसको एक्सप्लेन करके उसके बारे में जब बात करते हैं तब बोलते हैं उसको hue. मेनली इसको बोलते हैं it represent the family of colour. Means like red है तो रेड से रिलेटेड और भी जितने कलर हैं, पिंक हो गया, डार्क रेड हो गया, मजेंटा, मरून, तो ये सब आते हैं कलर की, एक कलर की फैमिली में। तो कलर की फैमिली को बोलते हैं hue. और ये hue जो है इंडिकेट करता है warmth and coolness of colour. Means warm colour है या कूल कलर है, hue ये भी रिप्रेजेंट करता है। Red colour is pure, pure hue. अगर हम सिंपली बात करते हैं रेड की तो ये हो जाएगा प्योर hue, ठीक है। ये मतलब सिंपल किसी एक कलर की बात करेंगे तो वो प्योर hue होता है। अब उसको हम टेंट्स एंड शेड्स में कर देंगे, अगर उसकी टेंट्स और शेड्स की बात भी साथ में कर रहे हैं तो वो हो जाएगा hue.
वार्म कलर्स आर एडवांसिंग, यहाँ पे डी हो जाएगा, A D V A. Warm colours are advancing thus makes object appear larger. Advancing means advance, आगे आना, आगे आना मीन्स जो ऐसे कलर्स जिनसे लगता है कि जो भी चीज़ है वो आगे की तरफ आ रही है उसको बोलते हैं एडवांसिंग। जैसे अगर टेक्सटाइल के बेस पे लेते हैं हम, तो अगर कोई रेड कलर का, ऑरेंज या येलो कलर का कोई ड्रेस है, उसको कोई किसी ने पहना है या किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर उसको ड्रेप किया है, तो वो लगेगा कि ऑब्जेक्ट आगे की तरफ आ रहा है या कुछ बड़ा दिखेगा। तो इसमें क्वेश्चन भी आ जाता है टेक्सटाइल्स में कि अगर कोई दुबला पतला पर्सन है तो उसको थोड़ा हेल्दी दिखने के लिए कौन से कलर के कपड़े होने चाहिए, पहनने चाहिए, वार्म कलर या फिर कूल कलर, तो हम उसमें बोलेंगे वार्म कलर, ठीक है। तो जो वार्म कलर होते हैं वो जो बॉडी काउंटर है या बॉडी जो साइज है उसको थोड़ा एम्फेसाइज कर देते हैं, मीन्स पर्सन को बड़ा दिखाते हैं। ऐसे ही इसका अपोजिट होता है कूल कलर्स में। जो कूल कलर्स होते हैं, ठीक है, जो कूल जो कूल कलर्स होते हैं ये अपीयर करते हैं रिड्यूस रिसीड रिसीडिंग कलर होते हैं, मीन्स जिनसे साइज कम लगता है या फिर कोई बड़ा चीज़, बड़ा ऑब्जेक्ट है उसको डार्क कलर पेंट कर दिया या फिर डार्क कलर के कपड़े उस पर डाल दिए तो वो साइज़ थोड़ा छोटा लगता है। जैसे नॉर्मली लोग जो थोड़े से हेल्दी होते हैं वो ब्लैक कलर के कपड़े या डार्क ब्लू कलर के कपड़े प्रेफर करते हैं। जैसे ब्लैक एंड ब्लू जो है ये जो बॉडी फैट है उसको हाइड करने में हेल्प करते हैं और जो पर्सन का जो बॉडी स्ट्रक्चर है उसको थोड़ा सा कम करते हैं साइज में, उसको थोड़ा सा कम करके मीन्स बॉडी साइज़ को रिड्यूस कर, ऐसा लगता है कि जिसने भी वो ब्लैक कलर पहना है उसका बॉडी साइज़ कम या फिर छोटा ऑब्जेक्ट को छोटा दिखाने में हेल्प करते हैं। जो हिंदी में है। नेक्स्ट आता है value. एक हो गया hue, hue के बाद आता है value. Value is the lightness or darkness of hue. Hue means colour की फैमिली। तो यहाँ पे देखो ये टर्म्स बार बार यूज होंगे तो बिल्कुल एक बार माइंड में क्लियर कर लेना है। hue मीन्स कलर की फैमिली या फिर कलर, तो जो कलर है कलर की नाइट लाइटनेस और डार्कनेस को जो रिप्रेजेंट करते हैं उसको बोलते हैं value, ठीक है। hue में सिंपल कलर और इस कलर की जो लाइटनेस एंड डार्कनेस को रिप्रेजेंट करते हैं कि वेल कलर जो है लाइट कलर का है, डार्क कलर का है। By the addition of white, जब वाइट ऐड करेंगे तो टिंट मतलब लाइट कलर बनेगा, ब्लैक ऐड करेंगे तो डार्क कलर बनेगा, इसको बोलेंगे शेड्स। तो जो ये लाइटनेस और डार्कनेस को रिप्रेजेंट करते हैं उसको बोलते हैं value. Values can be lighten by adding white which are called tint. जब वाइट कलर ऐड करते हैं तो कलर जो है जैसे रेड कलर है उसमें जब वाइट ऐड किया तो वो पिंक होने लगता है, मीन्स रेड कलर जो है वो लाइट होने लगा, उसकी जो उसमें जो रेडनेस थी वो कम होने लगी, लाइट होने लगी, तो उसको बोलेंगे टिंट्स। एंड जब डार्क करते हैं बाय एडिंग ब्लैक, जब ब्लैक कलर ऐड करेंगे, जब रेड में देखो ब्लैक कलर ऐड करो तो dark red maroon magenta type होने लगता है।
तब जब डार्क ब्लैक ऐड करते हैं तो डार्कनेस बढ़ती है, उसको बोलते हैं शेड्स। देखो शेड को ऐसे ऐसे शेड्स जैसे छाया बनती है ना, कभी धूप, जो भी सनलाइट आ रही है उसके अपोजिट में खड़े हो तो शेड छाया बनती है, उसको बोलते हैं शेड। मीन्स जो डार्क कलर का हो रहा है उसको बोलेंगे शेड, और जो वाइट कलर का हो रहा है उसको बोलेंगे tint. Tones are made by mixing grey. जब ग्रे कलर ऐड करते हैं उसमें जो कलर में वेरिएशन होता है, चेंज होता है, उसको बोलते हैं टोन। और जो ग्रे कलर बनता है ये बनता है combination of black and white. Black and dark value seems to decrease the size. अभी हमने hue में भी पढ़ा कि जो डार्क कलर्स होते हैं वो साइज़ को रिड्यूस करते हैं, सेम यहाँ पे भी दिया है। ब्लैक एंड डार्क कलर, जो ब्लैक और डार्क वैल्यूज़ होती हैं, जो डार्क कलर होते हैं वो decrease the size of object and provide the impression of stability. Normally देखो जब घर होते हैं उसमें जो फर्श होती है वो डार्क कलर की फर्श होती है, क्योंकि इससे रूम में स्टेबिलिटी लगती है, क्योंकि जब लाइट कलर होगा और जो, जो सीलिंग होती है वो इसलिए स्पेशली लाइट कलर की होती है, जहाँ पे स्टेबिलिटी चाहिए होती है या फिर एक स्टेबल की, हाँ वहाँ पे डार्क कलर्स यूज़ किए जाते हैं। ये हिंदी में है। नेक्स्ट आता है intensity. Intensity और chroma. It indicates the brightness और डलनेस ऑफ द कलर। ठीक है, ये intensity या क्रोम ये भी कलर की ब्राइटनेस और डलनेस को इंडिकेट करता है। ये देखो ये वैल्यूज थी, ये लाइटनेस और डार्कनेस को, और ये इनकी ब्राइटनेस और डलनेस को। ठीक है, it refers to degree of colour, intensity, strength, saturation and purity of colour. ये बताता है कि कलर की intensity क्या है, कलर की स्ट्रेंथ क्या है और कलर में प्योरिटी कितनी है। Intensity of any hue can be changed by mixing. Hue means colour की फैमिली। Intensity, किसी भी कलर की intensity को चेंज किया जा सकता है by mixing it with complete complementary colour और by mixing it with grey. Complementary means opposite colour, जैसे रेड था तो उसमें ग्रीन कलर ऐड, ग्रीन है तो उसमें रेड कलर ऐड कर देना या फिर ग्रे कलर ऐड कर देना। तो इससे जो, जो भी कलर है उसकी जो नेचुरल intensity है, जो उसकी नेचुरल कलर है वो चेंज हो जाएगा। तो जब कलर में कोई complementary कलर या फिर कोई अदर ग्रे ब्लैक वाइट कुछ ऐड करते हैं तो उससे कलर की जो है intensity है वो चेंज हो जाती है, उसको बोलते हैं intensity और chroma. ये हिंदी में है। देन आता है types of colour scheme. Colour scheme कितने टाइप की होती हैं? नॉर्मली जो colour scheme होती हैं वो दो टाइप की होती हैं, एक तो related colour scheme, then complementary. Related means ऐसे कलर जो एक दूसरे से रिलेटेड हैं, complementary मीन्स ऐसे colour scheme जिसमें कलर जो है एक दूसरे से अपोजिट हैं। तो जो related colour scheme होती हैं वो दो टाइप की होती हैं। नॉर्मली colour scheme two type की होती हैं, ठीक है। उसके बाद इनमें डिवाइडेशन होता है तो आते हैं रिलेटेड। जो related colour scheme है वो दो टाइप की होती हैं। देन जो complementary अपोजिट कलर वाली colour scheme है वो होती है फाइव टाइप की। तो आगे हम डिस्कस करेंगे एक एक को।
Related colour scheme, ठीक है, related colour scheme में आता है monochromatic colour. Mono means single, एक colour, chrom-, monochromatic colour single एक कलर, जिसमें मोनो मीन्स एक कलर की स्कीम, उसको बोलते हैं monochromatic. These are evolve from a single hue, means एक कलर से बनती हैं, which can be varied both in value and intensity, जिनको value और intensity में, यहाँ पे देखो value एंड intensity मीन्स इनको लाइटनेस, लाइट टिंट और शेड्स के बनाए जा सकते हैं, बट सिंगल hue मीन्स एक सिंगल कलर के, मोनोक्रोमेटिक में एक सिंगल कलर यूज़ होता है, उस सिंगल कलर के साथ वेरिएशन कर सकते हैं, लाइक उसमें वैल्यूज़ और intensity को उसकी चेंज कर सकते हैं, मीन्स ब्लैक, वाइट और ग्रे कलर उसको ऐड कर सकते हैं। और मोनोक्रोमेटिक कलर की स्पेशलिटी क्या है, spaciousness and continuity are emphasised. इसमें जब एक कलर, जैसे कोई रूम है उसको अगर रेड थीम देनी है तो पूरा रूम रेड कलर का नहीं अच्छा लगेगा, तो उसमें ये उसमें फिर उसकी value और intensity को चेंज करेंगे, मीन्स कहीं पे लाइट पिंक हो जाएगा, कहीं पे रेड, डार्क रेड, तो ऐसे जो उसकी value और intensity चेंज करेंगे तो पूरा रूम जो है जब एक कलर का उसमें स्पेसीनेस, स्पेसियस लगेगा, और कलर एक ही कलर है तो एक ही कलर बार बार मीन्स उसमें कभी लाइट है कभी शेड है, तो उसमें कंटिन्यूटी भी रहेगी and effect is quite peaceful, और इससे जो इफेक्ट आएगा रूम में वो पीसफुल इफेक्ट आएगा। जैसे फॉर एग्जाम-, एग्जाम्पल है शेड्स ऑफ रेड, कोई एक रेड कलर यूज़ किया साथ में उसके शेड्स, या ग्रीन कलर यूज़ किया तो ग्रीन कलर के शेड। मोनोक्रोमेटिक मीन्स एक कलर के light tint and shades use करना, उसको बोलते हैं मोनोक्रोमेटिक। देन आता है analogous colour scheme. Analogous, analogous का मीन होता है, मतलब होता है कि अगल बगल वाला या आसपास वाला। जैसे हम बैठे हैं, हमारे पास कोई बैठा है, उसको हम बोलेंगे कि एनालॉग, हमारे जो एडजेसेंट साइड में बैठा है एनालॉग, जो जस्ट हमारे बगल में बैठा है उसको बोलेंगे एनालॉग, ठीक है, या फिर adjacent. These are based on three और more hue, each of which contain some degree of one hue. देखो एनालॉग मीन्स अगल बगल, जैसे हम ये बैठे हैं, हमारी तरफ एक ये इधर कोई बैठा है, एक इधर कोई बैठा है, तो ये हो जाएगा एनालॉग, कि हमारे आसपास के जो चीज़ें हैं या पर्सन जो भी बैठा है उसको हम बोलेंगे एनालॉग। तो यहाँ पे कितने हो गए, थ्री और मोर, मिनिमम थ्री या फिर मोर कलर, एक hue का कलर होगा। जैसे अगर हम, जैसे रेड है, ठीक है, रेड में इधर टिंट होगा तो इधर शेड्स होंगे, तो मीन्स इधर पिंक की तरफ बढ़ेंगे, इधर होगा तो डार्क रेड की तरफ बढ़ेंगे, और जो मेन कलर है वो है रेड। तो एक ही कलर, कलर के जो एनालॉग में होगा, एक कलर के एनालॉग में मीन्स कलर का hue वन है, उसके बाद उसकी intensity एंड जो value है वो चेंज हो रही है। This scheme is made by combining adjoining colours. Adjoining means आसपास के जो कलर्स हैं उनको एक साथ मिला के जो स्कीम बनाई जाती है, और एडजेसेंट कलर्स आर हारमोनियस।
मीन्स जब एक एडजेसेंट कलर है, एक दूसरे से Related हैं, जब एक चीज़ें एक दूसरे से Related होती हैं या फिर उनको एक तरीके से बिल्कुल सेट करके रखा गया है तो उनमें हारमोनी, एक यूनिटी क्रिएट होती है, क्योंकि यहाँ पे आ गया प्रिंसिपल ऑफ डिज़ाइन। तो इसीलिए elements, principle and colour scheme में तीनों इंटर Related टॉपिक हैं, इन तीनों को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। They contain proper, they contain a proportion of same colour, means हर जो भी इनके एनालॉग कलर यूज़ कर रहे हैं उसमें एक बेसिक कलर होगा जो तीनों कलर में सेम होगा। एग्जाम्पल देखते हैं। If the common hue is blue, अगर ब्लू हम कॉमन कलर यूज़ कर रहे हैं तो ब्लू से जो क्लोजली Related कलर्स होंगे उनको बोलेंगे एनालॉग कलर। आगे हम देखते हैं एग्जाम्पल में, जैसे ये है, यहाँ पे हम पहले बात करेंगे मोनोक्रोमैटिक, ठीक है। तो अगर हमने ये रेड कलर लिया तो यहाँ पे देखो लाइक ये वाला कलर लिया, ठीक है, तो ये इसके टिंट्स हो जाएंगे, ये इधर इसके शेड्स हो जाएंगे, इसको बोलेंगे मोनोक्रोमैटिक। मीन्स ये एक ही कलर के टिंट एंड शेड यूज़ कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा मोनो, मीन्स एक सिंगल कलर, मोनोक्रोमैटिक। अगर अब हम बात करें एनालॉग कलर की, तो हमने ऑरेंज कलर लिया, ये सेंटर कलर हो गया, इसके बाद ये कलर, इसके बाद ये कलर, तो देखो तीनों में येलो कलर प्रेजेंट है। देखो यहाँ पे येलो है, यहाँ पे भी येलो है, अब रेड में भी जब येलो मिलाएंगे तभी तो ऑरेंज बनेगा। तो एक कलर का hue जो ऑरेंज कलर है, ये ऑरेंज कलर का hue तीनों में ऑरेंज कलर प्रेजेंट है, देखो है ना, यहाँ पे ये ऑरेंज था, यहाँ पे ये येलो एंड ऑरेंज हो गया, यहाँ पे रेड एंड ऑरेंज हो गया। तो मीन्स ये ऑरेंज कलर एक hue है, मीन्स एक कलर है जो तीनों कलर्स में प्रेजेंट है। तो अभी हमने लास्ट में यही डिस्कस किया कि एनालॉग कलर में हम कम से कम थ्री कलर या इससे ज़्यादा लेते हैं, और थ्री कलर में जो मेन सेंटर वाला कलर होता है, ठीक है, ये इस कलर का जो जैसे ऑरेंज कलर लिया तो उसको बोलेंगे hue. तो इस ये वाला hue अगल बगल के जो दोनों कलर्स हैं, कलर हैं, दोनों में प्रेजेंट होगा। इसलिए जब देखो इसमें भी ऑरेंज है, इसमें भी ऑरेंज है, इसमें भी ऑरेंज है, तो इससे एक हार्मनी क्रिएट होगी, एक यूनिटी क्रिएट होगी। तो जो एनालॉग कलर्स होते हैं उनको जब यूज़ करते हैं तो एक हार्मनी, एक यूनिटी क्रिएट होती है। और जब monochromatic colour scheme use करते हैं तो उससे स्पेसीनेस एंड क्वांटिन्यूटी क्रिएट होती है, ठीक है। ये हिंदी में है, हिंदी में भी आप देख लीजिए। नेक्स्ट आते हैं complementary colour scheme. Complementary पहले, complementary means T R Y, sorry, complementary means opposite, ठीक है। Complementary का मीन्स होता है अपोजिट, तो अपोजिट, एक दूसरे से अपोजिट कलर की स्कीम उसको बोलते हैं complementary colour scheme.
अभी आता है single complementary scheme. Single means single एक कलर, उसके जैसे ये एक कलर है सिंगल कलर, इसके अपोजिट में जो कलर है जब इन दोनों को यूज़ करेंगे तो बनेगा single complementary scheme. Colour that are opposite on the colour circle and used in this scheme. जो कलर सर्कल, जो कलर सर्कल है इसमें, ठीक है, एक कलर ये है, इसके अपोजिट कलर ये है, तो ये दोनों कलर यूज़ होंगे, एक सिंगल सिंगल कलर यूज़ होगा तो उसको बोलते हैं सिंगल complementary scheme. एंड हाँ, वीडियो के लास्ट में हम कलर्स, ये जो colour_wheel है इसको बनाना सीखेंगे। इजीली colour_wheel को बनाना बहुत आसान है क्योंकि जो colour scheme से बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वो मेनली colour_wheel से ही आते हैं और जब तक आप colour_wheel बनाना नहीं आएगा आप ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे। So it stimulating type and well balanced. और ये जो कलर स्कीम्स होती हैं ये वेल बैलेंस्ड होती हैं। जैसे ये अपोजिट कलर था रेड, इसके अपोजिट होगा ग्रीन, तो ये हम अब रेड के अपोजिट ग्रीन है, ये हम चलो एक दो कलर हम याद कर सकते हैं, बहुत सारे तो नहीं याद कर सकते, इसके लिए हमें colour_wheel बनाना आना चाहिए। तो हम लास्ट में देखेंगे कि colour_wheel कैसे बनाते हैं। तो इस जहाँ पे सिंगल कलर एक दूसरे के अपोजिट यूज़ किया जाता है उसको बोलते हैं सिंगल complementary scheme. नेक्स्ट आता है डबल complementary colour scheme. कुछ नहीं है, वहाँ पे हमने लास्ट में डिस्कस किया सिंगल कलर, यहाँ पे डबल मीन्स टू, तो ये colour_wheel है, यहाँ पे ये अगल बगल के दो कलर, इनके जस्ट अपोजिट दो कलर, ठीक है, इनको ऐसे यूज़ करना, इसको बोलेंगे double complementary colour scheme. It involves two और more pair of complementary colour, means इसमें दो पेयर होंगे कलर्स के जो दोनों एक दूसरे के अपोजिट होंगे, and use together from double complementary scheme. और देखो कलर जो है वो डायरेक्टली एडजेसेंट होते हैं, आसपास के होते हैं, ठीक है, जैसे रेड का और अपोजिट है ग्रीन, ऑरेंज का अपोजिट है ब्लू, ठीक है, ये दोनों रेड और ऑरेंज हमने अभी colour_wheel में पढ़ा था, यहाँ पे येलो था, यहाँ पे रेड था, यहाँ पे रेड एंड ऑरेंज था, ठीक है, ऐसे तो ये अगल बगल के कलर यूज होंगे। और जो कॉम्प्लीमेंट्री होगा इधर, जैसे ये रेड हो गया, ये ऑरेंज हो गया, ठीक है, रेड का अपोजिट ग्रीन, ऑरेंज का अपोजिट ब्लू, तो ये अगल बगल के कलर पेयर में जो एक दूसरे से अपोजिट हैं उनको यूज़ करेंगे, तब बनेगा, बनेगा डबल complementary colour scheme. इनके सारे स्कीम्स के एग्जाम्पल हम लास्ट में डिस्कस करेंगे, तब हमारा रिवीजन भी हो जाएगा थ्रू एग्जाम्पल। हो गया। नेक्स्ट आता है स्प्लिट complementary colour scheme. सबसे पहले कॉम्प्लीमेंट्री का मीनिंग तो हमें पता है, अपोजिट होता है, ठीक है। स्प्लिट मीन्स डिवाइड करना या ब्रेक करना, इसको बोलते हैं स्प्लिट। स्प्लिट मीन्स डिवाइड करना या फिर ब्रेक करना। स्प्लिट complementary colour scheme, जिसमें complementary colour scheme को Complementary जो कलर्स हैं उनको ब्रेक कर देना। उनको ब्रेक कैसे करना है वो देखते हैं। कॉम्बिनेशन ऑफ प्राइमरी और इंटरमीडिएट कलर्स, इसमें primary colour and intermediate colour दोनों यूज होते हैं। That are one either side of complementary from split complementary. जैसे ये कलर था, इसका अपोजिट ये है, ये तो complementary हो गया, बट हमें बात करना है स्प्लिट। तो यहाँ पे कोई कलर होगा, यहाँ पे कोई कलर होगा, तो ये डायरेक्ट इससे ना मिलके इसके जो अगल बगल वाले कलर्स हैं उनके साथ मिलना, तो यहाँ से ये ब्रेक हो गया ना, स्प्लिट हो गया इधर उधर, तो इसको बोलेंगे स्प्लिट complementary colour scheme. जैसे ये येलो था, येलो का अपोजिट ब्लू था, तो ये ब्लू में ना जाके रेड वॉयलेट हो गया एंड ब्लू वॉयलेट हो गया। तो जिस कलर जो अपने डायरेक्टली अपोजिट कलर से ना मिलके उसके अगल बगल वाले कलर से मिलना, उसको बोलते हैं split complementary colour scheme. Next आता है triad colour scheme. Any three that is hues equidistance from one another on the colour wheel. जैसे ये colour_wheel है, ट्रायड का मतलब पता है ना, थ्री, ठीक है, तो इसमें तीन कलर्स होंगे, एक कलर इसकी इक्विडिस्टेंस पे दूसरा, इक्विडिस्टेंस पे तीसरा, ठीक है। जब तीन कलर colour_wheel में जब एक दूसरे से इक्वल डिस्टेंस पे जो कलर हैं उन कलर को यूज़ करना, इसको बोलते हैं ट्रायड colour scheme. जैसे red, yellow, red and blue. अभी हम एग्जाम्पल देखेंगे, उसमें पूरा colour_wheel बना हुआ, फिर ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। ट्रायड मीन्स थ्री कलर, यहाँ पे तीन कलर colour_wheel में एक दूसरे से इक्वल डिस्टेंस पे हों उनको यूज़ करना, उनको बोलते हैं triad, triad colour scheme. Next आता है टेट्राड। ये हो गया, इसमें होंगे टेट्राड मीन्स फोर, वहाँ पे था tri means three, tetra means four colour scheme, ठीक है, सॉरी यहाँ पे फोर होना था। Any four that is hue equidistant from one another on a colour wheel produce tetrad colour scheme. Means इसमें ट्रायड में थ्री थे, टेट्राड में फोर colour scheme, जो colour_wheel पे इक्विडिस्टेंस पे हो उन चार कलर को यूज़ करना, उसको बोलते हैं टेट्राड colour scheme. जैसे yellow orange, green, blue violet and red, ये चार कलर हैं। ये चारों कलर colour_wheel पे एक दूसरे से बिल्कुल बराबर की डिस्टेंस पे हैं, इसलिए ये हो गया टेट्राड colour scheme. अब हम देखते हैं एग्जाम्पल। देखो मोनोक्रोमेटिक, एक कलर का ही टिंट एंड शेड यूज़ करना, उसको बोलते हैं मोनोक्रोमेटिक। फिर एनालॉग मीन्स एक कलर के आसपास के कलर्स यूज़ करना, उसको बोलते हैं analogue. Complementary means just opposite, देखो यहाँ पे अगर रेड लेते तो इसका अपोजिट ग्रीन, यहाँ पे ये येलो, येलो, येलो का अपोजिट वॉयलेट, ठीक है, complementary.
ये है स्प्लिट, देखो ये कलर है, इसके जस्ट अपोजिट ये है, तो ये ये ना यूज़ करके इसके आसपास के कलर यूज़ करना, इसको बोलते हैं स्प्लिट कॉम्प्लीमेंट्री। ट्राइड मीन्स देखो ये तीनों कलर इक्वल डिस्टेंस पे हैं, ठीक है, ये हो गया ट्राइड। टेट्राड मीन्स चार कलर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं टेट्राड। ये स्क्वायर ये हमारे सिलेबस में नहीं है तो इसको नहीं पूछा जाता है। सो, अब हम बनाएंगे colour_wheel कैसे बनाते हैं सिंपली, तो colour_wheel बनाएंगे। देखो हमारे प्राइमरी कलर्स होते हैं थ्री, ठीक है, तो सबसे पहले प्राइमरी कलर कौन कौन, प्राइमरी कलर के बारे में, ठीक है, हम एक थ्री है तो हम ट्रायंगल बना लेंगे क्योंकि थ्री कलर्स हैं तो ट्रायंगल आराम से बन जाएगा। ये हो गया रेड, ठीक है, रेड के बाद और दूसरा कौन सा प्राइमरी कलर है, येलो एंड ब्लू, ये तीन हमारे प्राइमरी कलर हैं, ठीक है। अब प्राइमरी तीन कलर हैं, अब इन तीनों कलर को जब प्राइमरी कलर को मिक्स करेंगे तब बनेगा सेकेंडरी कलर। सिंपल सी बात है, तीन प्राइमरी हैं तो इनको इनको ऐड करेंगे तो यहाँ पे एक कलर बनेगा, इसको इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पे एक कलर बनेगा, इसको इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पे एक कलर बनेगा, तो इसको भी एक ट्रायंगल बना दो। देखो red, red yellow and blue हमारे पास प्राइमरी कलर थे, जब रेड और ब्लू को मिलाएंगे तो बनेगा violet colour, blue and yellow को मिलाएंगे तो बनेगा green colour, red and yellow को बनाए मिलाएंगे तो बनेगा ऑरेंज कलर। तो ये तो हो गया। देखो ये ट्राई जो ट्राइड colour_theory हमने पढ़ी थी उसमें भी आ जाएंगे red yellow blue orange violet green, ठीक है, ये इक्वल डिस्टेंस पे हैं। अब इसके बाद जब हम प्राइमरी प्लस सेकेंडरी कलर को ऐड करेंगे तब बनेगा हमारा टर्शरी कलर। तो ये प्राइमरी कलर हो गया रेड येलो ब्लू, इनको जब ऐड किया तो बना वॉयलेट ग्रीन एंड ऑरेंज, ये सेकेंडरी। अब टर्सरी टर्सरी जो बनेंगे तो जब इनको इनको ऐड करेंगे तो यहाँ पे जो बनेगा वो टर्शरी कलर होगा। तो जब वॉयलेट और ब्लू को ऐड करेंगे तो ब्लू वॉयलेट, ठीक है, या फिर कैसे भी आप इनको लिख सकते हो। तो ब्लू और वॉयलेट का ऐड किया तो बना ब्लू वॉयलेट, ठीक है। ये वॉयलेट और रेड को ऐड किया तो बनेगा रेड एंड वॉयलेट, रेड और ऑरेंज को ऐड किया तो बनेगा red and orange, orange and yellow को ऐड किया तो बनेगा orange and yellow, yellow and green को मैच किया तो बनेगा yellow green colour, green and blue को ऐड किया तो बनेगा ग्रीन ब्लू कलर, ठीक है। तो इनको याद करना बहुत सिंपल है और आप ये colour_wheel आप बना के देखना आप रफ कॉपी पे या कहीं भी, इस बहुत इजी है बनाना इसको, ठीक है। नेक्स्ट, थैंक यू। ये मेरा फेसबुक पेज है, आप मुझे यहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं, WaytoJRF with akanchha singh, and YouTube channel है WaytoJRF, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर जाइएगा। एंड अगर आप तक अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल पर आप नए हैं या पहली बार मुझे सुन रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा एंड वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि जो तीनों टॉपिक है ना, elements of art, principle of design and colour scheme, ये तीनों इंटर रिलेटेड हैं। और ये दो हमारे जो दो कोर्स हैं, टेक्सटाइल्स वाला एंड फैमिली रिसोर्स मैनेजमेंट, तो दोनों में ये कॉमन टॉपिक है, इसलिए ये टॉप, जो टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए इसको आप ज़रूर पढ़िएगा। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the very best, good luck, thank you, bye bye.